Welcome to Medicos warrior. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे treatment ऑफ oral candidiasis. पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि इसके पैथोलॉजी क्या होती है, मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या होते हैं, पॉजिटिव एजेंट क्या होते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम लोग फोकस करेंगे क्लिनिकल एस्पेक्ट के बारे में, जैसे कि इसके सिम्टम क्या होते हैं, risk क्या होता है, प्रिकॉशन क्या होते हैं, prevention क्या होते हैं और इसके treatment क्या होते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। अगर आप फर्स्ट ऑफ ऑल कोई सिम्टम देखना चाहेंगे इस केस में तो आपको देखिए यह oral candidiasis है, मतलब इसका जो सिम्टम है वो डेफिनेटली माउथ के अंदर आएगा। तो आपको देखना क्या है माउथ के अंदर, जब आप माउथ को ओपन करेंगे पेशेंट के तो वहाँ पे आपको एक वाइटिश पैच दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? Whitish patch. जब पेशेंट अपने माउथ को देखता है तो नोटिस करता है कि यहाँ पर कुछ पैचेस बन गए हैं, वाइट वाइट पैचेस बन गए हैं। तो ये पैचेस कहाँ कहाँ देखने को मिल सकते हैं? या तो ये पैचेस देखने को मिल सकते हैं चिक्स में, या टंग में, या रूफ ऑफ माउथ यहाँ देखने को मिल रहे हैं, या कई बार क्या होता है जो चिक का इनर साइड है वहाँ पे भी देखने को मिलते हैं, और कई बार थ्रोट में भी देखने को मिलते हैं। तो ये सब सिम्टम है। कहाँ? Candidiasis के केस में यहाँ पर वाइट पैचेस बन जाते हैं, लेकिन हाँ वाइट पैचेस ही नहीं बनते हैं, उसके अलावा यहाँ पर रेडनेस भी होती है। हालांकि इस डायग्राम में क्लियर रेडनेस दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए मैं दूसरा डायग्राम चूज़ करना चाहूँगा। आप इसमें देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पे आपको रेडनेस दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप रेडनेस को नोटिस कर सकते हैं। तो वाइट पैचेस दिखाई देता है, रेडनेस दिखाई देता है, और पेशेंट को ऐसा फील होता है कि उसके माउथ के अंदर कॉटन रखा हुआ है। उसको ऐसा लगता है कि मेरे मुंह के अंदर कोई रुई कपास रखा हुआ है, और उसको टेस्ट भी नहीं मिलता है खाने का, मतलब स्वाद भी नहीं मिलता है खाने का। उसको ऐसा फील होता है कॉटन रखा हुआ है मुंह में, मुंह में देखने पर वाइट पैचेस दिखाई देते हैं और लालिमा होती है, रेडनेस और सोरनेस दिखाई देता है। इसके अलावा क्या होता है, जब पेशेंट खाना को खाता है या पानी को निगलता है तो उसे गर्दन में, उसके गले में, थ्रोट में उसको पेन महसूस होता है, क्योंकि वहाँ पे इन्फेक्शन होता है। तो पेन वाइल ईटिंग और स्वेलोइंग, वहाँ पे जब निगलते समय या खाते समय उसको पेन महसूस होगा। और इसके अलावा कई पेशेंट में देखने को मिलता है कि जो माउथ के कॉर्नर है वहाँ पे भी क्रैकिंग दिखाई दे रहा है, माउथ के कॉर्नर भी फट जाते हैं कई केसेस में जब इन्फेक्शन सीवियर होता है। देखिए जो सिम्टम है वह हर एक पेशेंट में सभी सिम्टम देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है तो कुछ सिम्टम आपको देखने को मिलेंगे जिसके बिहाफ पे आपको फर्दर डायग्नोसिस करना रहता है। आप ये सिम्टम देख के सीधा नहीं बोल सकते हैं, हालांकि एक्सपीरियंस डॉक्टर बता सकते हैं, बट एक एज ए पेशेंट आपको ऐसा नहीं सोचना है कि मुझ में वाइट पैचेस दिखाई दे रहा है तो Candida albicans है और मैं जाऊं दुकान से फार्मेसी से दवा लेकर के खा लूँ, ऐसा नहीं करना है। आपको डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि बच्चों में डिप्थीरिया नाम की बीमारी भी ऐसी ही होती है जो कि बहुत ही खतरनाक होती है। तो आप इग्नोर ना कीजिए, जो भी है आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट लें, कंसल्ट लें। अब हम बात करते हैं सिंड्रोम समझ गया, लेकिन क्या किसको risk होता है, किसको ज़्यादा चांसेस है कि उसको oral candidiasis होगा और क्यों होगा, तो वो समझते हैं। देखिए, पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जो यह oral candidiasis है वो Candida albicans से होता है और यह Candida albicans नाम का फंगस हर एक इंसान के अंदर होता है, यह सबके अंदर प्रेजेंट है। अब आप मुझसे बोलेंगे जब यह फंगस सबके अंदर है तो क्यों सबको oral candidiasis नहीं होता है? तो इसका आंसर ये है, जब तक बॉडी की इम्यूनिटी सही होती है यह नहीं होता है। अगर बॉडी की इम्यूनिटी कम हो जाती है किसी भी वजह से, किसी भी वजह से अगर बॉडी की इम्यूनिटी कम होगी तो यह इन्फेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है। अब आप खुद समझ पा रहे होंगे कि बॉडी की इम्यूनिटी कब कम होती है। आपने कोविड टाइम में नोट किया, डायबिटीज़ के पेशेंट में होता है कम, कैंसर के पेशेंट में कम होता है, एच I V AIDS के पेशेंट में कम होता है। जो स्मोकिंग करते हैं वहाँ में, जो स्मोकिंग करते हैं वहाँ माउथ के जो म्यूकोसा होते हैं वो इंजर हो जाते हैं, तो वहाँ पर भी इम्यूनिटी कम होती है। फिर हम बात करें जो डेंचर्स यूज करते हैं, मतलब नकली दांत को यूज करते करते हैं। आपने देखा होगा कई लोग इस तरह के दांत को यूज़ करते हैं, आर्टिफिशियल टीथ को यूज़ करते हैं, जिसको डेंचर्स बोलते हैं। तो इसका प्रयोग करने से होता क्या है, ऐसा कुछ इसमें डिफेक्ट नहीं है कि इसकी वजह से candidiasis हो रहा है, लेकिन होता क्या है, यह थोड़ा हाइजीन कम हो पाता है, कम हाइजीन रहता है, तो पेशेंट इसको थोड़ा क्लीनिंग कम करता है, जिससे कि चांसेस इन्फेक्शन के बढ़ जाते हैं। तो अगर आप प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करते हैं तो ऐसा चांस नहीं होता है, लेकिन हाँ, अगर हाइजीन मेंटेन नहीं करेंगे तो चांसेस होते हैं कि कैंडिडा के इन्फेक्शन हो जाएं। उसके अलावा बात करते हैं, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक लेने से इम्यूनिटी कम होती है, बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड लेने से दिक्कत होता है, तो ये अवॉइड करना चाहिए। अब आप जानते होंगे जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं उन्हें इन्हेलर लेना पड़ता है जब उन्हें अस्थमा का अटैक आता है। तो अब आप सोचिए कि उन्हें इन्हेलर लेना है और यह इन्हेलर स्टेरॉइड ही होता है, तो यह क्या करता है, वहाँ की इम्यूनिटी कम करता है, या बस इतना समझिए कि इन्हेलर के यूज़ से Candida albicans के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन मैं यह सजेस्ट नहीं कर रहा हूं कि आप अस्थमा के लिए इन्हेलर ना लीजिए, क्योंकि वह बहुत ज़रूरी है, लाइफ सेविंग ड्रग है। अब बात आती है कि तब कैसे अवॉइड करेंगे, तो उसके लिए हम लोग पढ़ेंगे prevention, कि किस तरह से हम प्रिवेंट कर सकते हैं Candida albicans के इन्फेक्शन को। तो देखिए, अगर आपको इन्हेलर लेना है, आप ले रहे हैं, तो इन्हेलर के बाद आप वाटर से अपने माउथ को अच्छे से साफ़ कीजिए, गार्गल कीजिए, जिससे कि वहाँ पर स्टेरॉइड बचा इकट्ठा ना रहे, वह वहाँ से क्लीन हो जाए और आप Candida albicans के इन्फेक्शन से बच जाएंगे। आपको गुड ओरल हेल्थ मेंटेन करना चाहिए। और उसके साथ साथ अगर आप डेंचर्स यूज कर रहे हैं तो प्रॉपरली उसको डिसइनफेक्टेंट डिसइंफेक्शन उसका कीजिए, प्रॉपरली उसको क्लीन कीजिए। यह हुआ हमारा बेसिक कि किस तरह से आपको प्रिवेंट करना है इस इन्फेक्शन को। अब इन्फेक्शन हो जाए तब क्या करना है, देखिए इन्फेक्शन हो जाए तब भी आपको prevention फॉलो करना है उसको फर्दर बढ़ने से रोकने के लिए। और उसके अलावा अगर कोई रूट कॉज है, मतलब आपके इम्यूनिटी कम होने का कोई कॉज है, जैसे मान लीजिए किसी को कैंसर है या किसी को कोई बेसिक बीमारी, छोटी सी बीमारी है जो इम्यूनिटी कम कर रही है, या प्रेगनेंसी का ही केस क्यों ना हो, तो आपको वहाँ पर अपने इम्यूनिटी को भी बूस्टअप करना है, उसके साथ साथ Candida albicans का treatment भी लेना है। अब समझते हैं treatment क्या होता है। तो देखिए आपको मैं फिर से बोलता हूँ, treatment आप अपने आप से मत लीजिएगा, डॉक्टर का कंसल्ट ज़रूर लें, क्योंकि होता क्या है, हर एक पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है कि कौन सी दवा देनी है, पेशेंट की कंडीशन क्या है, उसको कौन सा treatment चूज़ करना है, कौन से डोज देने हैं, बहुत से फैक्टर्स होते हैं। सिंपली ऐसा नहीं होता है कि बीमारी यह है दवा यह है, ऐसा नहीं होता है। तो प्लीज़ आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट लें, अपने आप से कोई भी दवा न लें। बस हम यहाँ पे नॉलेज के लिए समझ जाते हैं कि क्या-क्या दिया जाता है इस केस में। तो अगर माइल्ड केस है, अगर माइल्ड केस है तो उस केस में क्लोट्रीमाजोल दिया जाता है, जो कि फाइव टाइम्स पर डे होता है क्लोट्रीमाजोल। उसके अलावा हम लोग देते हैं मिकोनाजोल, या तो क्लोट्रीमाजोल या तो मिकोनाजोल, दोनों नहीं देना है। मिकोनाजोल क्या होता है, म्यूकोर अधेसिव होता है, मतलब इसको आपको, आप ऐसे कॉमन वर्ड में समझिए कि आपको इसको अपने लिप के पीछे दबा के रखना है, यह चिपक जाता है, म्यूको अधेसिव होता है, दबा के रखना पड़ता है। आप इस डायग्राम्स में देखेंगे आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि किस तरह से इसको रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि किस तरह से इसको अपने चीक के अंदर दबा के रखा जाता है, जिससे कि यहाँ पे यह रहता है और धीरे धीरे यह रिलीज होता है, तो वहाँ पे यह Candida albicans के इन्फेक्शन को कम करता है। कौन सा दवा था? मिकोनाजोल। और दूसरा पहला का क्या था? क्लोट्रीमाजोल। उसके अलावा हम लोग निस्टैटिन सस्पेंशन को भी देते हैं। अब बात आती है मॉडरेट केस में, तो आपने मोस्ट कॉमन दवा सुना होगा जो कि हर एक फंगस इन्फेक्शन में देते हैं, तो वह होता है fluconazole. हर एक फंगस इन्फेक्शन में दिया जाता है fluconazole, जो होता है हंड्रेड से two hundred M G पर डेली देते हैं। इसके अलावा हम लोग देखिए हर एक बोल रहा हूँ, इसका मतलब मैक्सिमम में दिया जाता है, ऐसा नहीं कि फंगस इन्फेक्शन, इन्फेक्शन कोई भी हो fluconazole देंगे, बट ये एक बहुत ही वेल नोन मेडिसिन है फंगल इन्फेक्शन की। उसके बाद बात करते हैं हम लोग कोरिकोनाजोल या एम्फोटेरेसिन डीऑक्सीकोलेट, इनमें से कोई भी आप दे सकते हैं। मोस्ट कॉमनली fluconazole को यूज किया जाता है। तो यह हुआ treatment. कई बार क्या होता है, दवाइयाँ प्रोफाइलेक्सिस चलानी पड़ती हैं, लेकिन यह जो है वह मेन है, इतना आप समझ लीजिए। तो आपको ध्यान क्या देना है, बेसिक आपको ध्यान देना है सिम्टम क्या होते हैं, आपको डॉक्टर के पास कब जाना है। दूसरी बात risk क्या होते हैं, जिससे कि आप risk को कम करें तो चांसेस कम होंगे। अगर इन्फेक्शन आपको हो गया है तो प्रिवेंट कैसे करना है वो भी हमने डिस्कस किया। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।